तो इस ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल शुरू हो चुका है अमेज़न पे, तो क्यों ना इसका फायदा उठाया जाए। एक्चुअली साल में एक ही बार आता है ये वाला सेल, तो बहुत लोग वेट करते हैं। कंपोनेंट्स का प्राइस यहाँ पे थोड़ा सा कम में मिल जाए इस सेल पे, लोग थोड़ा सा सस्ता बाई कर पाए, इसलिए मैंने सोचा इसके ऊपर एक वीडियो बना देना चाहिए। अलग अलग वेबसाइट में जाके कंपोनेंट्स को बाई करने यहाँ पे ज्यादातर लोग पसंद नहीं करता क्योंकि ट्रस्ट इशू रहता है, ठीक है। लेकिन अमेज़न के ऊपर लोग आंख बंद करके भरोसा करता है, काफी चीज बाई भी कर लेता है। तो इसलिए मैंने एक पोल डाला था, पच्चीस हजार का PC Build चाहिए टोटली अमेज़न के ऊपर या फिर थर्टी थाउजेंड का। तो यहाँ पे लोगों ने बोला थर्टी थाउजेंड का PC Build चाहिए, तो वीडियो यहाँ पे फाइनली हाजिर है। एक सरप्राइज मैंने बताया नहीं, इस PC Build पे ना आपको डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड भी मिलने वाला है। वेल, तो अगर आपको भी इस टॉपिक पे इंटरेस्ट है तो इस वीडियो को आप जरूर से आगे देखते रहना और एक छोटा सा लाइक कर देना। हमेशा कहते हैं हम लोग का जो लाइक एम होता है इसको कंप्लीट करवा देना। और अगर आप किसी तरीके के gaming and PC related video देखने में मजा आता है तो चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब करना है, press the bell icon to all notification. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है तिमिर, आप देख रहे हो Loophole Tech यानी टेक की अंदर की बात। जी हाँ दोस्तों, तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेंगे इस बिल्ड का दिल के बारे में, मतलब प्रोसेसर। तो प्रोसेसर कौन से यूज करने वाला है इस बिल्ड के अंदर, तो यहाँ पे हम लोग यूज करेंगे इंटेल की तरफ से I three ten one hundred F. ये वाला प्रोसेसर ना काफी बढ़िया प्रोसेसर है, बहुत अच्छा बजट के अंदर ये वाला प्रोसेसर आपको चीजें ऑफर करता है। चार कोर आठ थ्रेड के साथ आता है, थ्री पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज का base clock speed and boost up to four point three gigahertz तक जाता है। D D R four RAM को भी सपोर्ट कर लेता है। और बाकी का जो चीज है आप लोगों को तो पता ही है इस प्रोसेसर के बारे में, बाकी आप इंटरनेट से भी पढ़ सकते हो, स्क्रीन को पॉज करके भी पढ़ सकते हो। अब ये वाला जो प्रोसेसर है ना, ये काफी अच्छा बेहतरीन वैल्यू फॉर मनी एक प्रोसेसर आता है इंटेल की तरफ से, तो इसको आप कंसीडर कर सकते हो। गेमिंग के अंदर ना बहुत अच्छा खासा एफपीएस आपको निकल के देता है। अगर इसके साथ आप एक अच्छा खासा हाई एंड ग्राफिक्स कार्ड भी पेयर कर देते हो तो आपको 60 एफपीएस 1080p level का गेमिंग पे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिल जाता है। फिलहाल आप इस वाले प्रोसेसर को इस्तेमाल करो, फ्यूचर प्रूफ के लिए भी बहुत सही प्रोसेसर है। अब बात करते हैं इस प्रोसेसर का जो प्राइसिंग है, क्या मिलता है आपको अमेज़न के ऊपर। फिलहाल ये वाला प्रोसेसर अमेज़न के ऊपर नौ हजार एक सौ अस्सी रुपए का देखने को मिल रहा है। तो अगर आप बाई करने का सोच रहे थे तो अभी इसको आप बाई कर सकते हो अमेज़न से। और हाँ, अमेज़न का लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां से ही परचेस करना ताकि मुझे भी थोड़ा फायदा हो जाए। अब यहाँ पे मैंने जैसे कहा ये वाला बिल्ड को मैं future proof plus future upgradability को ध्यान में रखते हुए बना रहा हूं। तो यहाँ पे मैं आपको एक बेहतरीन मदरबोर्ड सजेस्ट करूंगा जिसको आप डेफिनेटली इंक्लूड करना इस बिल्ड के अंदर, जहाँ पे आपको इंटेल का टेन जनरेशन प्लस इलेवन जनरेशन का सपोर्ट मिलता है। इन फ्यूचर अगर आप इलेवन जनरेशन का प्रोसेसर लगाना चाहते हो तो वो भी आप इस मदरबोर्ड में लगा पाओगे। ये वाला मदरबोर्ड आता है एमएसआई की तरफ से, MSI H five ten M A pro. इस मदरबोर्ड के अंदर आपको ten generation as well as आपको इलेवन जनरेशन का सपोर्ट भी मिल जाता है। डी डी आर फोर रैम का सपोर्ट मिलता है, बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज तक रैम आप इसके अंदर लगा सकते हो, जो इनबिल्ट मदरबोर्ड ही सपोर्ट कर लेता है। और यहाँ पे आपको दो रैम स्लॉट देखने को मिलेगा। एनवीएमई का डेडिकेटेड स्लॉट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो जेन थ्री नहीं जेन फोर को सपोर्ट करता है। तो यहाँ पे ये एक और आपको एडवांस चीजें मिल गया, एडवांस फीचर मिल गया। जेन फोर का एसएसडी जेन थ्री से बहुत ज्यादा फास्टर होता है, तो आपका मदरबोर्ड के अंदर इसका सपोर्ट मिल रहा है, तो ये भी बहुत अच्छी चीज है इस मदरबोर्ड के लिए। ऐसे में ये बात करें इस मदरबोर्ड की प्राइसिंग की, क्या चल रहा है अभी अमेज़न सेल के अंदर, तो इस मदरबोर्ड को आप ले सकते हो अमेज़न से पांच हजार छह सौ पचास रुपए का। अभी काफी अच्छा डील में चल रहा है, इसको आप डेफिनेटली इंक्लूड करना इस बिल्ड के अंदर। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं रैम के बारे में। अब आप यहाँ पे इंटेल का टेन जनरेशन का प्रोसेसर यूज कर रहे हो, मतलब यहाँ पे 2666 मेगाहर्ट्ज का जो रैम आता है वो सपोर्ट करेगा, ठीक है। अगर आप इंटेल के इलेवन जनरेशन का बाद में लगाते हो तो वहां पे आप रैम को बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज वाला रैम से रिप्लेस कर सकते हो, लेकिन फिलहाल आपको यहाँ पे बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज का रैम का इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि अगर इस्तेमाल करोगे ना तो वो ना डाउन क्लॉक होकर परफॉर्म करेगा, तो वहां पे आप एक्स्ट्रा पैसा इन्वेस्ट करके बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज या फिर तीन हजार मेगाहर्ट्ज का रैम का इस्तेमाल करो तो वो सेंस नहीं बनता, ठीक है। तो इसलिए आपको यहाँ पे 2666 मेगाहर्ट्ज का रैम का ही इस्तेमाल करना है। डी डी आर फोर का रैम है, 2666 मेगाहर्ट्ज का ये वाला रैम है, कोई भी हीट सिंक देखने को नहीं मिलता और इसको ना आपको ओवरक्लॉक भी नहीं करना है, ये इसका जो नॉर्मल फ्रीक्वेंसी है इसके ऊपर ही रन करेगा, काफी बेहतरीन आपको परफॉर्मेंस भी निकल के देगा, तो काफी सही है। तो यहाँ पे आपको एट जीबी का एक स्टिक का इस्तेमाल करना है, इन फ्यूचर आप एक और आठ जीबी का स्टिक लगाना है तो आपका टोटल सिक्सटीन जीबी हो जाएगा, जो मोर देन सफिशियंट रहता है आज का जो टाइम चल रहा है इसके हिसाब से, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं इस रैम का प्राइसिंग क्या चल रहा है अमेज़न सेल के ऊपर। तो यहाँ पे आपको ये वाला रैम दो हजार छह सौ नब्बे रुपए का देखने को मिल जाएगा अमेज़न के ऊपर। डेफिनेटली थोड़ा प्राइस में यहाँ पे ड्रॉप आया है, आप डेफिनेटली इस टाइम पे इस रैम को परचेस कर सकते हो आपके बिल्ड के लिए। अब नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग बात करेंगे यहाँ पे स्टोरेज के बारे में, ठीक है। अब स्टोरेज के अंदर हम लोग यहाँ पे एनवीएमई का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि बजट बहुत ज्यादा टाइट है। अब अगर आप यहाँ पे एक हजार रुपए एक्स्ट्रा इन्वेस्ट कर सकते हो तो यहाँ पे एनवीएमई का डेफिनेटली इस्तेमाल करना, लेकिन फिलहाल हम लोग यहाँ पे साटा एसएसडी का इस्तेमाल करने के, हार्ड ड्राइव का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। अब साटा एसएसडी थोड़ा बहुत हार्ड ड्राइव से भी फास्टर होता है, जैसे कि आपको पता है। तो यहाँ पे हम लोग इस्तेमाल करेंगे क्रूशियल की तरफ से बी एक्स फाइव हंड्रेड। इसका टोटल कैपेसिटी आपको टू फोर्टी जीबी का देखने को मिल जाता है और ये एक साटा एसएसडी है। तो यहाँ पे काफी अच्छा आपको विंडोज का परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, आपका विंडोज यहाँ पे लैग नहीं मारेगा, काफी अच्छा स्मूथ यहाँ पे परफॉर्म करता है, ठीक है। साथ ही साथ इसके अंदर आपको थ्री ईयर का वारंटी भी देखने को मिल जाता है, जो बहुत ही बेहतरीन है, काफी अच्छा एसएसडी, इसको आप डेफिनेटली इंक्लूड कर सकते हो। अब यहाँ पे बात करें ये वाला एसएसडी का प्राइस कितना चल रहा है अमेज़न के ऊपर, अमेज़न का सेल चल रहा है उसके ऊपर, तो यहाँ पे आपको ये वाला एसएसडी देखने को मिल जाएगा दो हजार तीन सौ अस्सी रुपए का, जो आपको डेफिनेटली बहुत अच्छा वैल्यू दे रहा है। अगर आपको बाय करना है तो अभी आप अमेज़न से इसको डेफिनेटली बाय कर सकते हैं इस बिल्ड के लिए। फाइनली यहाँ पे बात कर लेते हैं ग्राफिक्स कार्ड के बारे में। अब अमेज़न के ऊपर थर्टी थाउजेंड का PC Build के ऊपर आपको ग्राफिक्स कार्ड मिल रहा है, जो अपने आप में ही काफी अच्छी बात है। अब देखो यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड के अंदर हाई फाई ग्राफिक्स कार्ड तो नहीं होगा क्योंकि बजट बहुत ज्यादा टाइट है, लेकिन आपको ना डिसेंट गेमिंग करवा के देगा। अगर आप एक एपीयू यूज करते हो लाइक राइजन फाइव फिफ्टी सिक्स हंड्रेड जी, तो वहां पे आपको जो गेमिंग परफॉर्मेंस देखने को मिलता है आपको लगभग उसी तरीके का गेमिंग परफॉर्मेंस यहाँ पे देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे ये वाला ग्राफिक्स कार्ड जो है ना ये उसका एकदम से नेक टू नेक बराबर परफॉर्म करता है। अब ये वाला ग्राफिक्स कार्ड कौन सा है, आसूस की तरफ से जी टी टेन थर्टी। इसके अंदर आपको दो जीबी का वीडियो मेमोरी देखने को मिल जाता है और ये ना जी डी डी आर फाइव का ग्राफिक्स कार्ड है, G D D R three का नहीं है, ठीक है, तो वो आप ध्यान में देना। और यहाँ पे इसके अंदर आपको H D M I and D V I port मिल जाता है और बाकी का जो स्पेसिफिकेशन है आपको इंटरनेट के ऊपर आराम से देखने को मिल जाएगा, तो उसके अंदर मैं ज्यादा नहीं जा रहा हूँ। देखो ये वाला बिल्ड का जो कॉम्बिनेशन है ना I three ten one hundred plus G T ten thirty, इसका मैंने बेंचमार्क देख रखा है, ठीक है। इसके ऊपर मैंने PC Build देख रखा है, उसका जो गेमिंग परफॉर्मेंस है मैंने देख रखा है, तो मेरे को पता है क्या परफॉर्मेंस आपको मिलता है। अगर मैंने बताऊं यहाँ पे आपको जी टी ए फाइव खेल रहा है, आपको यहाँ पे 40 से 50 एफपीएस मिल जाएगा नॉर्मल सेटिंग के अंदर 1080p का गेमिंग अगर आप करना चाहते हो। साथ ही साथ वैलोरेंट आपको यहाँ पे फ्री फायर या फिर पबजी इस तरीके का जो गेम होता है ना उसको आप आराम से 60 एफपीएस तक खेल पाओगे और उसको ना आप स्ट्रीमिंग भी कर पाओगे इस बिल्ड के साथ। अब बातें तो बहुत हो गया, अब बात करते हैं कितना प्राइसिंग पे मिल रहा है आपको अमेजन सेल के ऊपर ये वाला ग्राफिक्स कार्ड। तो ये वाला ग्राफिक्स कार्ड आपको eight thousand nine hundred twenty eight rupees का देखने को मिल जाएगा। डाउनफॉल आया काफी ज्यादा, तो इसको आप डेफिनेटली इंक्लूड कर सकते हो। बाई करना था तो अभी बाई कर ले इसको। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे बात करेंगे पावर सप्लाई के बारे में। पावर सप्लाई के अंदर मैं आपको यहाँ पे रिकमेंड करूंगा यूज करो एंड स्पोर्ट्स की तरफ से एक power supply, and sports V S five hundred L. ये वाला पावर सप्लाई आपको 500 वाटेज का पावर ऑफर करता है। साथ ही साथ इसके अंदर आपको जो वारंटी है ना वो दो साल का वारंटी मिलता है, तो काफी सही है, काफी अच्छा पावर सप्लाई। इसका जो रिव्यू है ना अमेजन के ऊपर बहुत अच्छा रेटिंग के अंदर ये वाला पावर सप्लाई आता है। एंड 500 वाटेज का जो पावर है ये मोर देन सफिशियंट है इस बिल्ड के लिए, डेफिनेटली आप इसको कंसिडर कर सकते हो। बजट थोड़ा टाइट है इसलिए मैं यहाँ पे 80 प्लस नहीं दे पाया। अगर आपका बजट यहाँ पे थोड़ा ज्यादा एक्सटेंड कर सकते हो तो आप डेफिनेटली 80 प्लस ब्रोंज वाला सर्टिफिकेशन जो पावर सप्लाई आता है कूलर मास्टर की तरफ से उसको आप डेफिनेटली इंक्लूड कर सकते हो। फिलहाल आप इस वाले पावर सप्लाई का भी इस्तेमाल कर सकते हो, दो साल का वारंटी है, मोर देन सफिशियंट है, काफी सही से काम करेगा, डेफिनेटली इंक्लूड कर सकते हो। अब बात करते हैं इसका प्राइसिंग क्या चल रहा है अमेजन सेल के ऊपर। तो ये वाला पावर सप्लाई ना आप टू थाउजेंड थर्टी थ्री रुपीज का परचेस कर सकते हो अमेजन से, काफी अच्छा डील है, डेफिनेटली अभी इसको परचेस कर लो। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कैबिनेट के बारे में। अब कैबिनेट के अंदर मैं आपको दो कैबिनेट सजेस्ट करूंगा। एक तो अगर आपका बजट बहुत ज्यादा टाइट है, एक्सटेंड नहीं कर पा रहे हो, तो आप वो वाला बजट वाला कैबिनेट ले सकते हो। और एक अगर आप थोड़ा बहुत एक्सटेंड कर सकते हो आपका बजट को, तो आप सेकंड वाला कैबिनेट ले लेना, ठीक है। पहले वाला कैबिनेट आता है फॉन्टेक की तरफ से, ये वाला मिड टावर कैबिनेट है। इसके अंदर आपका माइक्रो एटीएक्स मदरबोर्ड आराम से फिट आ जाएगा और थोड़ा बहुत यहाँ पे बेसिक्स कैबिनेट है, इतना ज्यादा फीचर भी आपको नहीं मिलता, ठीक है। एकदम बेसिक सा जो कैबिनेट है ये आता है फॉन्टेक की तरफ से। अब नेक्स्ट जो कैबिनेट है ये आता है ई स्पोर्ट्स की तरफ से, एंड ई स्पोर्ट्स, ठीक है। And sports ice one thirty A G, ये वाला कैबिनेट थोड़ा बहुत आपको अच्छा गेमिंग जो लुक एंड फील प्रोवाइड करता है। इसका सामने की तरफ आपको आरजीबी का एक स्ट्रिप देखने को मिल जाएगा और एक फैन के साथ इंक्लूड आता है, आपको साइड पे ग्लास पैनल भी देखने को मिल जाता है, साथ ही साथ पीएसयू श्राउड भी है इसके अंदर। तो काफी अच्छा बेहतरीन ये कैबिनेट है। और सेकंड वाला ऑप्शन अगर आप लेना चाहते हो तो आपको यहाँ पे दो हजार छः सौ के आसपास देखने को मिल जाएगा। और अगर आप पहले वाला बजट का जो कैबिनेट है उसको आप लेना चाहते हो तो आपको बारह से साढ़े बारह सौ के अंदर ये वाला कैबिनेट देखने को मिल जाएगा। अब दो कैबिनेट है, दोनों में से आप किसी भी कैबिनेट का इस्तेमाल कर सकते हो, या आप पे डिपेंड है आपका बजट यहाँ पे कैसा चल रहा है उसके हिसाब से आप यहाँ पे सेट कर लेना, या फिर आपके पास पहले से कैबिनेट है तो उसका भी इस्तेमाल कर लो, आपका पैसे यहाँ पे बच जाएगा। तो दोस्तों इसी के साथ आज की ये PC Build यहाँ पे ही खत्म होता है। अमेज़न का जो ग्रेट इंडियन फेस्टिवल का सेल है उसके अंदर ये वाला टोटल pc build मैंने आपको बना के दिखाया। आपको बाय करना है तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको और अलग अलग बजट का pc Build देखना है तो मेरे चैनल को चेकआउट करना, काफी अच्छा अच्छा pc Build आपको मिल जाएगा। और अगर आपको कुछ पूछना है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करना, मैं इसको रिप्लाई हंड्रेड परसेंट दूंगा। तब तक keep smiling and always be happy.